हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Eduagile में। तो आ गया है हमारे last days, last ten days strategy plan का अगला आठवां लेक्चर। तो इसमें डिस्कस करेंगे हम लास्ट के जो टेन टॉपिक्स बचे हुए हैं हमारे सिलेबस के। तो आज के लिए आपका ये टास्क होगा। लेकिन अगर आपने अभी तक अपना रिवीजन स्टार्ट नहीं किया है तो देखिए अब आपके पास नौ दिन ही बच रहे हैं, ठीक है। तो रिवीजन पे लग जाइए, लगभग दस घंटे तो आप रिवीजन के लिए दीजिए, तभी आपका कुछ हो पाएगा आगे, ठीक है। रिवीजन क्योंकि इस समय का जितना भी, इस टाइम को आप जितना ज़्यादा यूटिलाइज कर सकें उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। क्योंकि आपने जितना भी अभी तक पढ़ा है अगर उसे आप रिवाइज नहीं करते तो देखिए पिछला जितना भी आपने पढ़ना है उसका कोई मतलब नहीं हो जाता, क्यों कोई मतलब नहीं रह जाएगा। क्योंकि अगर आप एक नंबर से भी चूकते हैं, अगर सिलेक्शन में एक नंबर से भी अगर आप चूकते हैं तो आपकी पूरी मेहनत फिर एक साल के लिए आपकी बर्बाद चली जाती है, ठीक है। तो रिवीजन पे अपना ज़्यादा फोकस करिए और नया कुछ भी पढ़ने की कोशिश मत कीजिएगा। अगर हो सके तो एक या दो एफ एल टी वगैरह लगाते रहिएगा, ताकि आपको कुछ अगर उसमें अपने रिवीजन प्लान में कुछ ऐड करने का अगर कुछ आपको लगता है जो आपने पहले पढ़ रखा है, नया तो बिल्कुल मत पढ़िएगा, पर अगर आप कुछ छोड़ रहे हैं रिवीजन में अपना तो उसको एक बार रिवाइज करने के लिए आप एफ एल टी वगैरह देख सकते हैं, जिससे कि आपको पता चलता रहेगा किस टॉपिक को मुझे ज़्यादा अच्छे तरीके से रिवाइज करने की ज़रूरत पड़ रही। तो चलिए दोस्तों, आज के टास्क को हम लोग देखते हैं कि आज आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो देखिए, सबसे पहले आपको मध्य प्रदेश के प्रमुख त्यौहार, जो कि हमने पहले भी बताया था कि आपको पढ़ना है, तो एक बार आप इसको और देखिए, और मेले और अकादमियों, इसकी एक मैपिंग, मैपिंग के थ्रू इसको आप एक बार पढ़कर देखिए। हर ज़िले के उसके जो त्यौहार हैं, उसमें जो मेले हैं, उसके जो अकादमियाँ हैं, और एक बार उनकी जो स्थापना, स्थापना का वर्ष जो है उसे भी एक बार ध्यान दे लीजिएगा। उसके बाद आज आपको पढ़ना है मध्य प्रदेश का इतिहास, इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं और राजवंश। तो देखिए, इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाओं में आपको ज़्यादातर इसको स्वतंत्रता से रिलेट करके पढ़ना है, ठीक है। और कुछ इसके प्राचीन मध्यकाल का, जैसे प्राचीन और मध्यकाल के इतिहास में कुछ ऐसे स्थान हैं जो मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। एरण हो गया, कुछ होशंगाबाद का जो क्षेत्र है जहाँ पे आदि मानव के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, और डायनासोर के जीवाश्म वगैरह, ये सारी चीज़ें कुछ स्थान विशेष हैं मध्य प्रदेश के जो प्राचीन इतिहास पूरा पाषाण वगैरह से रिलेट करते हैं, भीमबेटका वगैरह। तो इन सब चीज़ों के बारे में एक बार इतिहास में आपको पढ़ना है। और उसके बाद राजवंश में ये बघेल वगैरह और होलकर, कलचुरी, इन सब चीज़ों के बारे में, परमार वंश जिसके सबसे प्रमुख राजा भोज कहे जाते हैं, तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको एक बार ओवरव्यू आपको देख लेना है कि किस राजा ने अगर किसी भी पुरातात्विक कोई भी पर्यटन स्थल बनाया है, जो कि उसने अगर किसी किले का निर्माण किया है जो कि वर्तमान में पर्यटन स्थल हो, तो किसने उसका निर्माण करा है, ये सारी चीज़ें आपको एक बार देख लेना है। और इसके लिए आपको भटकने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास जो भी बुक है चाहे वो पुणेकर हो, महावीर हो, अगर आप लूसेंट की रखे हैं तो उसके आप एक काम ये कर लीजिएगा, अगर आपके पास टाइम कम है, आप पूरी तरह से रिवाइज अगर ना कर पाएँ तो जो प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव हैं, ठीक है, एमपी के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, जैसे एमपी एसआई का हो गया, व्यापम कुछ और एग्ज़ाम लेता है जिसमें एमपी विशेषकर पूछा जाता है, तो आप एक काम ये कर लीजिएगा कि उनके जितने भी प्रीवियस ईयर के ऑब्जेक्टिव हैं आप उन्हें एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, उससे आपका लगभग लगभग पूरी तरीके से पूरी तरीके से रिविजन होने वाला है। उसके बाद आपको लोक संगीत, लोक कलाएँ, लोक साहित्य देख लेना है, जो कि ज़्यादातर जनजातियों से संबंधित है। उसके बाद प्राचीन भारत के इतिहास, प्राचीन भारत के इतिहास में देखिए कुछ सिंधु सभ्यता के जो पुरा स्थल हैं, जिनमें से कौन, मतलब जैसे कि अगर पूछा जाए कि हल हल कहाँ से प्राप्त हुआ और चावल के चावल के साक्ष्य वगैरह कहाँ से प्राप्त होते हैं, इस कांसे का स्केल कहाँ से प्राप्त होता है और कांसे की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त होती है, तो ये सारी चीज़ें आपको एक बार रिवाइज कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद बौद्ध और जैन धर्म, इनको एक बार आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। उसके बाद ये मगध का उत्कर्ष में कुछ बिंबिसार वगैरह इनके बारे में, अशोक वगैरह के बारे में आप एक बार देख लीजिएगा, और बौद्ध संगीतियाँ और जैन संगीतियों के बारे में। तो बस ऊपर ऊपर आपको बस इसमें फैक्ट फैक्ट बस देखते जाना है, उसके बाद और कुछ नहीं। आगे देखना है मध्य प्रदेश में कृषि, पशुपालन एवं कृषि आधारित उद्योग, तो इसके लिए भी जो आपकी एमपी की बुक है उसके प्रीवियस ईयर को आप एक बार रिवाइज कर लीजिए, बस हो गया। प्राकृतिक संसाधन, वन, खनिज, कृषि, ये भारत के प्राकृतिक संसाधन को आपको इसमें देखना है, जिसमें राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य, सफारी वगैरह, आप ये सारी चीज़ें, खनिज, कौन सा खनिज किस क्षेत्र के लिए ज़्यादा प्रसिद्ध है और कृषि में किस राज्य का कौन सा स्थान है, ये सारी चीज़ें, और वन का प्रतिशत वगैरह, सबसे ज़्यादा वन आरक्षित वन कहाँ है, सबसे ज़्यादा अभ्यारण्य कहाँ पे है, सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान किस लिए फेमस है, ये सारी चीज़ें देख लीजिएगा। उसके बाद आर्थिक भूगोल, आर्थिक भूगोल में प्राकृतिक और मानवीय संसाधन, इसके साथ साथ देखिए इस आर्थिक भूगोल को आप जो मध्य प्रदेश की नहीं भारत की जो अर्थव्यवस्था है तो उसमें भी उसको रिलेट करके इससे पढ़ लीजिएगा एक बार। आयात निर्यात जो कि आपको लूसेंट में मिल जाएगा, ठीक है, ठीक तरीके से लूसेंट में है, तो आप सिर्फ उसको पढ़ लीजिएगा एक बार। उसके बाद आपको देखना है मध्य प्रदेश की जनजातियाँ, प्रमुख कल्याणकारी योजनाएँ। कल्याणकारी योजनाओं के लिए हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ था जिसमें कि मध्य प्रदेश की जितनी भी महत्वपूर्ण कल्याणकारी योजनाएं रही और कुछ केंद्र की योजनाएं, उनको उसमें कवर किया गया। तो आप चाहें तो एक बार उस वीडियो को देख लीजिए, उसमें लगभग लगभग सारी इंपॉर्टेंट योजनाएं जितनी भी हैं उसको हमने उसमें कवर किया है। उसके बाद आपको देखना है सर्वोच्च न्यायालय और न्यायिक व्यवस्था देख लेना है, ये आप लूसेंट से बाहर कहीं मत जाइएगा। और अंत में आपको देखना है खाद्य संरक्षण आयोग, जिसमें इसके अध्यक्ष और मध्य प्रदेश में इसका गठन कब हुआ, ये सारी चीज़ें आपको एक बार देख लेना है। और इनके अध्यक्ष राजकिशोर साहब तो बस इनके बारे में आपको देखना है। इसके लिए हमने एक वीडियो आयोग के लिए भी एक वीडियो हमने बनाया था और उसमें लगभग जितने भी अध्यक्ष वगैरह रहे तो हमने उसमें पुराने अध्यक्षों को ऐड किया था और नए अध्यक्षों को हमने उसमें पिन करके कमेंट में डाल दिया था। तो आपको देखिए पुराने अध्यक्ष और नए अध्यक्ष दोनों उसमें याद हो जाएंगे, तो एक बार दोनों को मिलाकर आप उसको पढ़ लीजिएगा। तो आप हमारी प्लेलिस्ट वगैरह चेक कर सकते हैं, जिसमें कि हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ज़्यादातर उसमें कवर किए हैं, जिसमें धार्मिक आंदोलन वगैरह भी कवर किया है। कुछ और टॉपिक हमारी टीम लगी हुई है अभी बनाने में, जिससे कि आपका फास्ट रिवीजन हो सके, क्विक जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उन्हें एक घंटे में एक यूनिट के लिए कवर किया जा सके। तो उसके लिए हमारी टीम लगी हुई है। अगर वो मटेरियल हमारा तैयार हो जाता है तो उसको भी हम अपलोड कर देंगे आपके लिए। उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और ये वीडियो अगर आपको हमारी ये सीरीज़ अगर पसंद आ रही है तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करिए। और अगर आपको 25 तारीख से रिलेटेड कोई भी डाउट है या अगर आप घबराए हुए हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। फेसबुक पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, Eduagile सिविल सर्विस नाम से हमारा एक फेसबुक पेज है, तो उस पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, बेस्ट ऑफ लक आपके लिए 25 तारीख के लिए, और बस पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।